बिहार शिक्षक बहाली 2019 बहाली में फॉर्म पे टिकट का मामला बहुत गर्म था, पर अब इस मुद्दे पर सरकार की तरफ से बयान आया है और बयान अभ्यर्थियों के पक्ष में है। डीएम ने आदेश जारी कर ये कहा है कि बिहार शिक्षक बहाली में किसी प्रकार का कोई भी टिकट अब नहीं लगेगा। बिहार शिक्षक बहाली में फॉर्म पर टिकट लगाना है कि नहीं, इस पर बड़ा अपडेट हम शिक्षा सुधार रोजगार के इस चैनल पे आपको दे रहे हैं। और बड़ा अपडेट ये है कि टिकट संबंधी अपडेट सरकार ने जारी किया है कि किसी प्रकार की कोई भी टिकट की आवश्यकता अब बहाली फॉर्म पे नहीं है, कोई भी टिकट नहीं लगाना है। और इस अपडेट से आपको हम रूबरू कराते हैं। शिक्षा विभाग की तरफ से भी ये आश्वासन दिया गया था कि बिहार शिक्षक बहाली में टिकट की मारामारी से अभ्यर्थियों को मुक्ति दी जाएगी, क्योंकि अभ्यर्थी दिन रात एक करके पोस्ट ऑफिस का चक्कर काटते हैं, फिर फॉर्म लेकर के हर जगह बिहार के अड़तीसों जिलों में दौड़ते हैं और टिकट का मूल्य आर्थिक बोझ बढ़ाता है अभ्यर्थियों पर। अब डीएम साहब का आदेश आया, आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, शिक्षक नियोजन में नहीं देना होगा टिकट, डाक टिकट पर आया है बड़ा बयान शिक्षा विभाग का। लिखा है, डीएम ने कहा कि अगर नियोजन समिति जानबूझकर परेशान करती है तो कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। ये डीएम साहब का आदेश है और पूरी खबर हम आपको पढ़कर समझाते हैं, सुनाते हैं और क्या आदेश पारित हुआ है सरकार की तरफ से, इस पर भी विश्लेषित करते हैं। खबर ये है कि शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया तेज होती जा रही है, इसके लिए गहमागहमी बढ़ती जा रही है। वहीं कई जगहों पर अभ्यर्थी को परेशान भी किया जा रहा है। शिकायत मिली है कि कई जगहों पर खासकर पंचायत में नियोजन समिति काम नहीं कर रही है। जब अभ्यर्थी किसी पंचायत में जाते हैं तो टिकट के लिए परेशान कर दोबारा बुलाया जाता है। इस मुद्दे को लेकर हिंदुस्तान अखबार में लगातार अभ्यर्थी फ़ोन कर रहे हैं और आकर शिकायत कर रहे हैं। इस बाबत जब डीएम से सवाल किया गया तो उनके तरफ से जो जवाब आया है वो आपको हम सुनाते हैं। डीएम साहब का नाम है एसके अशोक। उन्होंने बताया कि अगर किसी नियोजन समिति में किसी छात्र को जानबूझकर परेशान करने का मामला सामने आता है तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने अभ्यर्थियों को किसी तरह की समस्या होने पर डीईओ नसीम अहमद को सूचना देने को कहा है। अब ये बड़ी राहत सरकार की तरफ से और डीएम साहब का बड़ा आदेश है। अब देखना ये होगा कि लिफाफे और टिकट के चक्कर में अभ्यर्थी अब परेशान होते हैं या सही तरीके से नियोजन प्रक्रिया में जा पाते हैं, क्योंकि मुजफ्फरपुर और आसपास के ऐसे ज़िले हैं जहां अभी भी अभ्यर्थियों से टिकट मांगा जा रहा है। आवेदकों को बड़ी संख्या में लौटाया जा रहा है। आवेदक बेरंग लौट रहे हैं। डाक टिकट की जुगाड़ में दिन रात एक कर रहे हैं अभ्यर्थी। इसमें उन्हें भारी परेशानी हो रही है। डाकघरों में इसके लिए हर दिन मारामारी हो रही है। यह नियम के विपरीत है। विभागीय नियम के अनुसार आवेदक के साथ सहूलियत के लिए स्वयं का पता लिखा एक लिफाफा देना है ताकि कोई सूचना उन्हें दी जा सके। डाक टिकट लगाने की बाध्यता नहीं है। यदि डाक टिकट नहीं लगा है तो उसे बेरंग कर विभाग आवेदक के पास भेजेगा। आवेदकों को अपने आवेदन पर मोबाइल नंबर देना चाहिए ताकि समय पर उन्हें सूचना दी जा सके। ये बड़ी खबर है कि अगर आप लिफाफा बेरंग देते हैं, बिना टिकट के देते हैं, फिर भी अगर किसी प्रकार की सूचना शिक्षा विभाग को देना है तो वो उस लिफाफे में आपके लिए चिट्ठी रखकर आपके पास भेज सकता है। आपका पता सही होना चाहिए और अगर वो आपके पास बैरंग पहुंचता है तो आप डाकिए को कुछ उसका जो टिकट का मूल्य होता है वो चुकाकर आप चिट्ठी ले सकते हैं। इसलिए लिफाफे पर टिकट की कोई आवश्यकता है ही नहीं। और ऐसे में शिक्षा विभाग की तरफ से भी ये कहा गया है कि टिकट की बाध्यता अब ख़त्म की जाएगी। मान लीजिए कि आपने अड़तीसों ज़िलों में बहुत सारे फॉर्म डाल दिए तो ज़रूरी नहीं कि हर जगह से चिट्ठी आएगी ही। अगर इस तरह शिक्षा विभाग करता है कि बैरंग चिट्ठी भेजे तो अभ्यर्थियों को भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। और अभ्यर्थियों को भी चाहिए कि अपना मोबाइल नंबर साथ में अस्थायी पता साफ-साफ लिख दे, जिससे कि उनके पास चिट्ठी पहुंचने में किसी प्रकार की कोई भी असुविधा नहीं हो। शिक्षा सुधार रोजगार ने बड़ा अपडेट आपको दिया। अब आगे हिंदुस्तान अखबार ने एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है जो आपके स्क्रीन पर अब होगा। किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या होने पर आप बात कर सकते हैं और अपनी समस्या को रख सकते हैं। तीन से चार बजे, संध्या तीन से चार बजे का वक्त दिया गया है और आपके स्क्रीन पर जो दूरभाष नंबर है वो है six two seven six two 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 one two five. ये दूरभाष नंबर है जिस पर आप संपर्क करके अगर आपको किसी प्रकार की समस्या का सामना करना पड़ता है तो आप सीधे अखबार के दफ्तर में संपर्क करें और अपनी समस्या को रखें, जिससे ऊपर तक आपकी बात पहुंचाई जा सके। शिक्षा सुधार रोजगार हर कदम आपके साथ और ताज़ा तरीन खबरों से आपको अपडेट कराता रहेगा। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।